दोस्तों, सही और सटीक जानकारी के लिए Arush Fundamentals में आपका स्वागत है। आज बड़ा ही अच्छा टॉपिक है, इंटरेस्टिंग टॉपिक है, जो कितना किलोवाट का आपको लोड लेना चाहिए। अगर आप नया बिजली कनेक्शन लेने की सोच रहे हैं या आप ऑलरेडी अगर ले भी चुके हैं कनेक्शन, तो आपका कितना किलोवाट लोड रहना चाहिए जो कि आपको पेनल्टी ना लगे, कोई फाइन ना लगे, तो इसी का हम लोग एनालिसिस करेंगे। तो सैंक्शन लोड जो होता है उसी को हम लोग कॉन्ट्रैक्ट डिमांड कहते हैं। ये क्या होता है, तो ये जितना आप बिजली का जो लाइसेंसी होता है यानी बिजली कंपनी है वो आपको जितना लोड देता है, जितना का आप कॉन्ट्रैक्ट करते हैं बिजली कंपनी से, वही होता है। और लोड जानते ही हैं जो किलोवाट में भी होता है, केवीए में भी होता है, एचपी में भी होता है। जैसे घरेलू कनेक्शन का जनरली किलोवाट में होता है और एग्रीकल्चर का एचपी में होता है। तो हम लोग कहते हैं ना, जो एक किलोवाट का मैंने कनेक्शन लिया है, तो इसी को हम लोग बोलते हैं कॉन्ट्रैक्ट डिमांड। कोई बोलता है मैंने पाँच किलोवाट का कनेक्शन लिया है, कोई मैंने बोलता है मुझे एग्रीकल्चर के लिए दो एचपी का मैं लेने के लिए सोच रहा हूँ। तो यही होता है कॉन्ट्रैक्ट डिमांड, सैंक्शन लोड। तो ये कितना होना चाहिए, इसी के बारे में हम लोग जानना चाहते हैं। और ये इसीलिए जानना ज़रूरी है क्योंकि पूरे भारत में जो है वो बिजली का टू वे टैरिफ है। टू वे टैरिफ मतलब हुआ इसमें फिक्स चार्ज होता है और एनर्जी चार्ज होता है। जैसे आप एक बोलेरो भाड़ा पे करते हैं तो वो गाड़ी का आप देखते हैं ना, बोलता है जो एक हज़ार रुपया पर डे लगेगा और उसके बाद जितना डीजल उपयोग करिएगा उतना पैसा आपको देना पड़ेगा। उसी तरह बिजली में भी होता है, जितना आप सैंक्शन लोड रहता है, जितना का आप बिजली कनेक्शन लेते हैं तो उसी का आपको फिक्स चार्ज देना पड़ता है, जितना यूनिट उठाते हैं उसका तो एनर्जी चार्ज लेता ही है। इसीलिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। एक हम अगर बिल देखें तो इस बिल में आप देख रहे हैं जो इस कंज्यूमर ने दो किलोवाट का सैंक्शन लोड लिया है, लेकिन मीटर में जो इसका रिकॉर्ड हुआ है वो तीन पॉइंट आठ चार किलोवाट Maximum demand रिकॉर्ड हुआ है। और इसीलिए इनको जो पेनल्टी है, अधिक डिमांड प्रभार जो है वो सात सौ पंद्रह रुपया लग गया है। इसीलिए आपका जो सैंक्शन लोड है तो वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसलिए आप अगर बिजली कनेक्शन लेने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिए, और अगर आपने बिजली कनेक्शन ले लिया है तो यहाँ दिए हुए एनालिसिस, क्योंकि मैं सारे इक्विपमेंट का बताऊंगा तो आपको बहुत हेल्प करेगा। और ये Maximum demand जो मीटर में रिकॉर्ड होता है ये जानना आपके लिए ज़रूरी है। जो मीटर जो है ना हर महीना एक तारीख के जीरो जीरो आवर में रीसेट होता है, Maximum demand को रीसेट करता है और उसके बाद हर आधे घंटे ब्लॉक का एवरेज लेता है। मान लीजिए एक तारीख के जीरो जीरो आवर से जीरो थर्टी, मतलब आधे घंटे का ये एवरेज लोड निकाला और तो ये तो तुरंत उसमें रिकॉर्ड कर लिया। लेकिन जैसे ही फिर आगे होगा, मान लीजिए फिर आ, रात के साढ़े बारह बजे से एक बजे के बीच ये एवरेज निकाला, अगर ये एवरेज मान लीजिए ज़्यादा है, मान लीजिए ये 2.2 किलोवाट है और ये 1.5 किलोवाट था, तो ये 2.2 किलोवाट आप रिकॉर्ड करके रख लेगा। मान लीजिए तीन चार दिन बाद, फिर मान लीजिए पाँच तारीख को किसी आधे घंटे के पीरियड में वो 2.2 से बढ़ के वो पाया एवरेज लोड, मान लीजिए 2.5 पाया, तो अब 2.5 किलो वाट ये रिकॉर्ड कर लेगा मैक्सिमम demand demand. तो वो करंट मंथ का होता है और महीना जैसे ही ख़त्म होता है तो जो हाईएस्ट रिकॉर्डेड रहता है वो ही मैक्सिमम डिमांड में होता है और वही उसी पे आपका बिल बनता है। जो आपने पिछला स्लाइड में देखा उसी पे बिल बनता है। देखिए इस स्लाइड में जो आपने देखा ये ये वही है मंथली बिलिंग डिमांड है। तो इसलिए सैंक्शन लोड आप उतना उचित रखिए जो आपको किसी तरह की पेनल्टी ना लगे। चलिए अब कैसे हम लोग निकालेंगे, मान लीजिए हम नया कनेक्शन लेने वाले हैं तो सबसे पहले हम देखेंगे हम क्या उपकरण उपयोग करने वाले हैं और उपकरण का जो इनपुट पावर रेटिंग होता है उसके नेम प्लेट पे तो रहता ही है सारे उपकरण में। मान लीजिए एक फ़ैन का मैं यहाँ देख रहा हूँ तो पचपन वाट है, जनरली पचपन से साठ वाट होता ही है। अब देखिए मैं एक वॉशिंग मशीन देख रहा हूँ, Samsung fully automatic washing machine, इसका कितना है दो हज़ार वाट है, अर्थात दो किलो वाट है। सोचिए तो आपको सारे अप्लायंस का ध्यान देना पड़ेगा जो कितना आपका है। तो मान लीजिए एक मैं लोअर मिडिल क्लास फैमिली देखता हूँ तो उसका देखिए कितना है। मान लीजिए वो बल्ब जलाता होगा, मैक्सिमम कितना जलाता होगा, दस बारह बल्ब जलाता होगा, और उसमें मान लीजिए नौ वाट का, आजकल तो सब एलईडी है, जो एक्चुअल रेटिंग है आपको उससे मल्टीप्लाई करना है। मान लीजिए मैं नौ वाट का अगर वो उपयोग करता है तो टोटल एक सौ आठ वाट हो गया। उसके बाद देखिए आगे आगे मान लीजिए वो कुछ पंखा उपयोग कर रहा होगा, मान लीजिए छः पंखा उपयोग कर रहा होगा तो लगभग साठ वाट होता है पंखा का, तो इसीलिए टोटल तीन सौ साठ वाट हो गया। उसी तरह अगर रेफ्रिजरेटर है तो तीन सौ वाट का होता है एक अगर उपयोग कर रहा है तो। टीवी है जनरली दो सौ वाट का होता है, तो टोटल लोड इसका कितना हो गया नाइन सिक्सटी एट वाट। और बिजली कनेक्शन जो मिलता है वो तो किलो वाट में मिलता है, तो एक किलो वाट बराबर तो आप जानते ही हैं जो एक हज़ार वाट होता है। तो अगर जनरली ये कोई उपयोग कर रहा है इतना अप्लायंस तो उसको कितना लेना चाहिए, एक किलो वाट का कनेक्शन लेना चाहिए, उसको उससे ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ज़्यादा लेगा तो फिक्स चार्ज भी ज़्यादा लेगा और कम अगर लेगा तो पेनल्टी लगेगी, तो बैलेंस तो बनाना पड़ेगा, इक्विलिब्रियम तो बनाना पड़ेगा। अब देखिए मान लीजिए उसके घर में कुछ और है, एक मान लीजिए वाटर पंप है आप पानी भरने के लिए, और उसके बाद मिक्सर है, जनरली किचन में होता है। तो वाटर पंप है तो ये जनरली सात सौ छियालीस वाट और जोड़ देगा, तो अब इसका जो है लगभग डेढ़ किलो वाट के लगभग का कनेक्शन उसको लेना पड़ेगा, तो डेढ़ किलो वाट तो होता नहीं है, तो आपको दो किलो वाट का लेना पड़ेगा। मिक्सर, ये मिक्सर जो होता है, मिक्सी जिसको बोलते हैं किचन में, ये बहुत कम देर चलता है, एक मिनट चलता है, आधा मिनट चलता है, पाँच मिनट चलता है, तो ये आपके लोड को, मैक्सिमम डिमांड के लोड को कुछ ज़्यादा बढ़ाएगा नहीं, इसलिए इसको कंसिडर करना बेवकूफ़ी है, इसको कंसिडर मत कीजिए। तो लोअर मिडिल क्लास फैमिली को जनरली कितना लेना चाहिए, इनको वन से वन किलो वाट से टू किलो वाट लोड लेना चाहिए। तो अगर आप बिजली कनेक्शन लेना चाहते हैं तो अपना उपकरण देख लीजिए और उसी अनुसार कनेक्शन ले लीजिए। अब मान लीजिए मैं एक मिडिल क्लास फैमिली का देखता हूँ, तो आप देखे थे पिछला में वो सारे अप्लायंस मैं मानता हूँ इनके पास भी है ही, तो इसके अलावा क्या हो सकता है, मान लीजिए वाटर पंप जो है वो थोड़ा सा बड़ा वाला ले लेगा, समरसेबल ले लेगा, और समरसेबल जो होता है वो दो एच पी का होता है, अर्थात चौदह सौ बिरानवे।
वाट का होता है। मान लीजिए वॉशिंग मशीन है तो दो सौ, दो हज़ार वाट आपने देखा ही था रेटिंग। एयर कंडीशनर है, जनरली जो होता है इन्वर्टर एयर कंडीशनर जो होता है उसका चौदह सौ पचपन वाट होता है। तो आप अपना देख लीजिए आप आ, का कितना है। मान लीजिए एक गीज़र है तो 2000 वाट हो गया, अब तो जाड़ा आने वाला है, उसमें तो गीज़र उपयोग करेंगे ही। रूम हीटर भी बहुत आदमी उपयोग करता है, उसका लगभग 1500 वाट है। तो देखिए टोटल मिला के एडिशनल लोड उसका कितना हो गया, आठ हज़ार चार सौ सैंतालीस वाट, अर्थात 8.4 किलो वाट हो गया। तो अब देखिए अगर पुराना जो था सब टोटल इसको मिला के देखिए कितना हो गया, nine nine thousand four hundred fifteen watt, अर्थात ये nine point four kilo watt का हो गया। तो अर्थात ये लगभग 10 किलो वाट का कनेक्शन लेगा। अब बताइए क्या 10 किलो वाट का कनेक्शन लेना ज़रूरी है इनके लिए? जी बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। क्यों ज़रूरी नहीं है? क्योंकि मीटर तो आधा घंटा का एवरेज लोड मापता है और ज़रूरी नहीं है आप सारा अप्लायंसेस एक साथ उपयोग कर रहे हैं। मान लीजिए आप रात में सोते वक्त आप एयर कंडीशनर यूज करते हैं, तो उस समय आप थोड़े गीजर उपयोग करेंगे, पानी गर्म करने वाला बिल्कुल उपयोग नहीं करेंगे। तो इसीलिए एयर कंडीशनर गीजर वैसे भी दोनों एक है जाड़ा का एक है गर्मी का, तो दोनों को हम लोग एक साथ नहीं लेते हैं। इसमें जो हाईएस्ट लोड है उसको ले लेते हैं, अर्थात हम इसको हटा देंगे। उसके बाद देखिए, अब देखिए रूम हीटर है गीजर है, तो जब आप रूम हीटर उपयोग करेंगे तो ज़रूरी है उस समय आप गीजर उपयोग करेंगे, पानी गर्म करने वाला ज़रूरी नहीं है आप दोनों उपयोग करेंगे। अगर करते हैं तो कुछ देर के लिए बंद कर लीजिए ना, क्योंकि आपको तो Maximum demand बच जाएगा। तो बेसिकली आप देख रहे हैं जो वैसे तो लोड हो जा रहा है 9.4 किलोवाट, लेकिन अगर आप इसको सही ढंग से देखें तो ये मुश्किल से 4 किलोवाट में आप बिना पेनल्टी के उपयोग कर लीजिएगा, 4 से 5 किलोवाट में। तो उसी अनुसार आपको लेना पड़ेगा, आपको ये देखना पड़ेगा कि कौन सा अप्लायंस हम यूज करते हैं और उसको कब उपयोग करते हैं और दोनों का टाइमिंग क्या है, टाइमिंग भी मैच करना पड़ेगा और उसी अनुसार असेसमेंट करके आपको ये सोचना पड़ेगा कितना हम लोग बिजली उपयोग करने वाले हैं, एवरेज Maximum demand, उसी अनुसार आपको सैंक्शन लोड लेना पड़ेगा। तो मैंने जैसा बताया अगर इतना लोड है तो आप 4 किलोवाट का कनेक्शन अगर ले लेंगे तो आपके लिए सफिशियंट है, कोई पेनल्टी नहीं लगेगी। और अगर पेनल्टी लगेगी तो वो स्मार्ट मीटर हो या नॉर्मल मीटर हो, मंथली बिल तो बनेगा ही। और मंथली बिल देखिए जब बनता है तो उसमें आपका स्वीकृत भार लिखा रहता है। अभी लिखित डिमांड जो है, मतलब Maximum demand जो रिकॉर्डेड हुआ आधा घंटा का पीरियड का Maximum demand पिछले महीने का, वो रहता ही है, तो उसको देख लीजिए। अगर वो ज़्यादा जा रहा है तो उस ना आप लोड बढ़ा लीजिए। जैसे इस केस में अगर ये मेरा कनेक्शन होता तो मैं 4 किलो वाट लोड कर लेता, अर्थात मेरा 2 किलो वाट सैंक्शन है ही, तो इसमें मैं 2 किलो वाट और लोड बढ़ा लेता। बिहार में अगर हैं तो आप सुविधा ऐप से लोड बढ़ा सकते हैं, अन्य राज्यों में और सब माध्यम हैं। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। कोई डाउट है तो पूछ लीजिए, और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब अभी तुरंत कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।